बच्चों लोग, इस क्वेश्चन में आपको इक्विवेलेंट conductance दिया हुआ है एम बाई थर्टी टू यानी one by thirty two molar weak monobasic acid का दिया हुआ है वैल्यू एट, और आपसे बोला गया है कि infinite dilution पे जो वैल्यू है, है फोर हंड्रेड। अब आपको के पता करना, के मतलब dissociation constant पता करना एसिड का। तो पहले आप अल्फ़ा निकालो ना, तो जब अल्फ़ा निकालोगे, अल्फ़ा होगा, अल्फ़ा किस पॉइंट पे निकालना है, तो जब कॉन्सेंट्रेशन था वन बाई थर्टी टू, तो उसका अल्फ़ा क्या होगा, तो उस पॉइंट का जो इक्विवेलेंट conductance होगा divided by limiting equivalent conductance जो होगा, यानी infinite dilution पर जो इक्विवेलेंट conductance होगा उसका रेशियो ले लोगे तो ये हो जाएगा एट बाई क्या हो जाएगा फोर हंड्रेड, ठीक है। अब ये वैल्यू कितना निकल गया वन बाई फिफ्टी, तो अल्फा हो गया वन बाई फिफ्टी। अब जो आपका वीक एसिड है, वीक एसिड कैसा अनाइज करेगा, तो एच ए टूटेगा एच प्लस में एंड ए माइनस में, तो यहाँ पे सी होगा तो क्या होगा, C minus C alpha, C alpha C alpha, तो आपका जो के होगा, के इक्वल टू क्या हो जाएगा, एच प्लस का कॉन्सेंट्रेशन इंटू ए माइनस का कॉन्सेंट्रेशन डिवाइडेड बाई क्या होगा, एच ए का कॉन्सेंट्रेशन, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होगा, इसको वैल्यू को पुट करो तो क्या होगा, C alpha into C alpha divided by C minus C alpha, तो अल्टीमेटली हो जाएगा C alpha square one minus alpha. चूँकि अल्फा बहुत छोटा है तो इसको आप लिख सकते हो equal to C alpha square. One minus alpha को हम क्या मान रहे हैं, ऑलमोस्ट इक्वल टू वन मान लिए। चूँकि अल्फा छोटा है तो अप्रोक्सीमेशन में कोई दिक्कत नहीं होगा, तो अल्टीमेटली क्या हो जाएगा सी अल्फा स्क्वायर। अब ध्यान देंगे तो अब हमको के equal to C alpha square में के का वैल्यू जो है कैसे निकलेगा, तो आप यहाँ डालोगे वन बाई थर्टी टू हो गया सी, अल्फा का वैल्यू कितना होगा वन बाई फिफ्टी का स्क्वायर, तो अल्टीमेटली आ जाएगा one by thirty two into one by fifty into one by fifty, ठीक है। अब इसको आपको सॉल्व करना है, इसको आप सॉल्व करोगे तो ध्यान देंगे आप लोग, तो नीचे जो है थोड़ा सा अप्रोक्सीमेशन करने की कोशिश करते हैं हम लोग ताकि क्वेश्चन जल्दी बन जाए। तो यहाँ पे दो जीरो है तो इसको टेन पर माइनस टू कर लेते हैं ऊपर में, और डिवाइडेड बाई क्या रहेगा, तो थर्टी टू को आप थर्टी मान लो थोड़ी देर के लिए आप, या थर्टी टू भी चलेगा, तो thirty into five into five, तो थर्टी इंटू फाइव कितना होता है, तो इस कैलकुलेशन को हम ऊपर दिखा देते हैं आपके लिए, तो थर्टी टू इंटू फाइव हो जाएगा कितना बच्चों लोग, हो जाएगा वन सिक्सटी, यानी ऊपर टेन माइनस टू है, नीचे हो जाएगा वन सिक्सटी इंटू फाइव। अब इसको आपको सॉल्व करना है तो ये अराउंड कितना होगा, तो टेन पावर माइनस टू और नीचे हो जाएगा, ये हो जाएगा एट हंड्रेड, बात समझे। अब इसको यहाँ लिखो तो हो जाएगा ten power minus four by eight हो जाएगा।
अब इसको फर्दर कैलकुलेशन करना आपको ten power minus four four by eight को, तो ten power minus four by eight का जो सॉल्यूशन आएगा ये आ जाएगा point one two five into ten power minus four, यानी हो जाएगा one point two five into ten power minus five. तो आपका जो आंसर होगा, आपका आंसर जो होगा ऑप्शन डी होगा। तो ध्यान दें बच्चे लोग, बस हम लोग क्वेश्चन डिस्कस नहीं कर रहे हैं, आपको अप्रोच ही बता रहे हैं, और ड्यूरिंग एग्जाम आपका कैलकुलेशन का अप्रोच यानी कैसे आपको कैलकुलेशन करना वो भी सिखा दे रहे हैं आपको, क्योंकि कैलकुलेशन जो है वो जब तक आप नहीं करोगे आप एग्जाम का टाइम नहीं कर पाओगे। तो बस कॉन्सेप्ट समझने से ऐसा नहीं हुआ कि एग्जाम का टाइम बना लोगे, क्योंकि एग्जाम के टाइम में मतलब प्रेशर का सिचुएशन होता है, उस सिचुएशन में आपको कैलकुलेशन करने भी आना चाहिए। तो आप जब क्वेश्चन प्रैक्टिस करो तो पूरा कैलकुलेशन को पूरा करना है, क्योंकि अभी नहीं करोगे तो एग्जाम टाइम में भी मुश्किल होगा। तो ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस। मूव करता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन पे।